हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको आटे और मैदे से नमकिन बनाने की रेसिपी बताऊंगे तो चलिए इससे अब हम बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम एक बोल में एक कप मैदा लेंगे आधा कप गेहों काटा लेंगे अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर एक चमच अजवाइन एक छोटी चमच पलॉंजी नमक अब इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें डालेंगे ओल जो भी आप यूज करते हैं इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे देखे जब यह इस तरह से बंधने लगे तब हम इसमें पानी याज करेंगे अब इसे अच्छे से गूंद कर डो तयार कर लेंगे इस तरह से तयार कर लेना है अब हम इसके छोटे छोटे बंस तयार करेंगे इसी तरह हम सारे बॉल्स कर तयार कर लेंगे अब हमें इसे पूरी की तरह बेलना है इस तरह से बेल लेंगे चाकू की मदद से इस तरह से इस में लाइन्स डालेंगे ताकि वह एक जाली की तरह तयार हो जाए हलके हाथों से इस तरह घुमाते वे इसे पूल्ड करेंगे और दोनों साइड से इसे हम प्रेस कर देंगे इसी तरह हम सारे नमकीन तयार कर लेंगे तेल चक करेंगे यह गर्म हो चुका है अब हम इसमें नमकीन को फ्राइ कर लेंगे इसे हमें गोल्डेन होने तक प्राइ करना है बिल्कुल लाइट गोल्ड होना चाहिए बहुत ही डीफ प्राइ से हमें नहीं करना है दिखिए यह हो गया है अब इसमें निकाल लेंगे यह त्यार हो गया हमारा टेस्टी नमकीन जरूर एक बार ट्राइब करें पसंद आज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें डिल्कुल